वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर हम अपनी important unit that is information and communication technology, जिसको आप ICT के नाम से भी जानते हो, उसको डिस्कस करेंगे जल्दी से। सब सही चल रहा है ना? चलिए देखिए, कंप्यूटर के बेसिक फंक्शन क्या होते हैं, फंक्शनिंग क्या होती है, पहले उसको समझते हैं। बिल्कुल बेसिक तरीके से समझते हैं कंप्यूटर की फंक्शनिंग को। कंप्यूटर की जो फंक्शनिंग है वो आपकी तीन तरीके से काम करती है, ठीक है। सबसे पहले आप कंप्यूटर को इनपुट देते हो। इनपुट कहां पे जाती है? आपकी सीपीयू में। यहां पे वो आपकी इंफॉर्मेशन प्रोसेस होती है, ठीक है। बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे और उसके बाद आपको जो रिजल्ट मिलता है वो क्या होता है? वो आउटपुट होता है। तीन फंक्शंस पे आपका पूरे कंप्यूटर की फंक्शनिंग होती है। पहले आप कंप्यूटर को कुछ इनपुट दोगे, इनपुट देने का मतलब कुछ कमांड दी जाती है कंप्यूटर को। पहले आप कंप्यूटर को क्या करते हो, कुछ कमांड देते हो, कंप्यूटर को कुछ एक्शन करने के लिए बोलते हो। उसके बाद नेक्स्ट कंप्यूटर प्रोसेस करता है, प्रोसेस करने के बाद वो आपको आउटपुट दे देता है। ये आपका बेसिक कंसेप्ट होता है जिसमें यूज किया जाता है। अब यहां से क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, यहां से आप लोगों से डिवाइसेस के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या किया जाता है? डिवाइसेस के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। मतलब वो सारी डिवाइसेस जिससे आप इनपुट देते हो, कौन कौन सी डिवाइसेस हैं, आप एक बार कंप्यूटर की तरफ देखो और ध्यान से चेक करने की कोशिश करो कि जो आपका कीबोर्ड है वो आपकी इनपुट डिवाइस है, क्योंकि कीबोर्ड की हेल्प से क्या करते हो आप, अपने कंप्यूटर को इनपुट देते हो, ठीक है, उस पर टाइप करते हो। उसके बाद जो आप माउस यूज कर रहे हैं, जो आप माउस यूज कर रहे हैं, माउस के साथ भी आप क्या कर रहे हो, कंप्यूटर को कमांड दे रहे हो। उसके साथ जो टच स्क्रीन है, टच स्क्रीन है, ये आपका इनपुट और आउटपुट दोनों में आ जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनपुट जैसे ये है, ये ये मेरी इनपुट डिवाइस भी है और आउटपुट भी डिवाइस है, क्योंकि ये यहां पर जो मैं पढ़ा रहा हूं तो ये ये क्या है, ये टच स्क्रीन है। तो यहां पर अगर जो मैं लिख रहा हूं ये इनपुट भी दिखा रहा है मेरे को, साथ में आउटपुट भी दिखा रहा है, ठीक है। तो जो टच स्क्रीन होती है वो आपकी दोनों तरीके से काम करती है, इनपुट भी और आउटपुट भी। उसके साथ नेक्स्ट अगर मैं बात करूं लाइट पेन, लाइट पेन, ठीक है, कई बार हम प्रिंट, हाँ जॉयस्टिक भी बोल सकते हो, लाइट पेन भी बोल सकते हो। तो ये आपकी कुछ क्या है, these are some of your input devices, और इससे आपको बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक नहीं यहां से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, आपको पेपर में देखने को मिलते हैं। Yes, you can write scanner as well. जो स्कैनर है वो भी आपकी इनपुट डिवाइस है। क्यों? क्योंकि आप कुछ स्कैन करके कंप्यूटर के अंदर डाल रहे हो। जॉयस्टिक, जॉयस्टिक ये भी आपकी इनपुट में आ जाती है। यस, उसके बाद ओएमआर आता है, जैसे ओएमआर आता है, एमआईसीआर आता है और ओसीआर आता है। ये सारी आप लोगों की इनपुट डिवाइसेस हैं। Yes, you can call microphone as well. Microphone भी आपका इनपुट डिवाइस है। आपको एक क्वेश्चन 110% यहां से आएगा ही आएगा कि इनपुट डिवाइस कौन सी होती है, आउटपुट डिवाइस कौन सी होती है, तो इसको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। Yes, track, track pen, track जो ट्रैक बॉल आता है ना, एक ट्रैक बॉल, ठीक है, जो गेम्स वगैरह में यूज किया जाता है या जो डिजाइनिंग वगैरह वाले भी यूज करते हैं। तो ये आप लोगों की सारी इनपुट डिवाइसेस हैं, ठीक है, इसको नोट डाउन कर लीजिए, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी जरूरी है, ये आप लोगों ने याद रखना है। अब ये तो हो गई आपकी इनपुट। अब इनपुट के बाद आउटपुट में क्या क्या आएगा, देखो आप लोगों को बहुत सिंपल सी बात पता है, आउटपुट आपको जो रिजल्ट देता है, देखो पहला तो यही जो टच स्क्रीन है, जो टच स्क्रीन है वो आपकी आउटपुट डिवाइस है। क्यों? क्योंकि यहां पर आप लोगों को आउटपुट दिख रही है। दूसरा आपका जो डेस्कटॉप हो जाएगा, डेस्कटॉप, डेस्कटॉप रहने दो, इसको मॉनिटर लिखो, डेस्कटॉप रहने दो, इसको लिखो मॉनिटर। जो मॉनिटर है वो भी आपकी आउटपुट डिवाइस है, ठीक है, क्योंकि ये जो स्क्रीन पे आप लोगों को दिखेगा मॉनिटर की स्क्रीन पे, वो जो एंड रिजल्ट होगा वो आपका मॉनिटर होगा। उसके बाद आप लिख सकते हो स्पीकर। उसके बाद आप क्या लिख सकते हो, you can write speaker, ठीक है, जो स्पीकर होते हैं वो भी आप लोगों की आउटपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइसेस में आ जाते हैं। और उसके साथ साथ आपका आ जाएगा प्रिंटर। प्रिंटर, प्रिंटर है क्यों, याद रखिए जो स्कैनर है वो इनपुट के लिए यूज किया जाता है, जो स्कैनर है that is use to give input to computer. जब कंप्यूटर को इनपुट देने की बात आती है तो इनपुट यूज किया जाता है, तो और जो प्रिंटर होता है ये आउटपुट का काम करता है। ये क्या करता है, ये आउटपुट का काम करता है, it works for output.
हाँ, प्लॉटर भी बोल सकते हो, यू कैन कॉल एनीथिंग। अबे लाइक तो कर दो, 1000 बच्चा लाइव है और 600 लाइक, बहुत नाइंसाफी है। क्या मुंह दिखाओगे भगवान को जाके? क्लियर है? अब ये तो आप लोगों ने लिख लिया कि ये सारी इनपुट डिवाइसेस हैं और ये सारी आउटपुट डिवाइसेस हैं। क्या हमारे पास कोई प्रोसेसिंग के लिए भी डिवाइस यूज होगी? Do you think there is some devices या some elements that are used for processing, या प्रोसेसिंग अपने आप ही हो जाती है? जल्दी बताइए। यस, हमें प्रोसेसिंग के लिए भी यूज करना पड़ता है, जिसमें आता है आपके पास सीपीयू। सबसे बड़ा रोल कौन प्ले करता है? अपने सीपीयू जी, मतलब प्रोसेसर, जिसको आप माइक्रो प्रोसेसर या प्रोसेसर भी बोल देते हो। सीपीयू, सीपीयू जो ब्रेन, हार्ट, दिल, जो कुछ भी होता है कंप्यूटर का, इसको बोल दिया जाता है कि सीपीयू है। और सीपीयू में फिर आगे दो तरीके की मेमोरी होती है, एक आती है रैम और एक आती है रोम, है ना, जो मेन मेमोरी का बात आ जाती है। और उसके साथ साथ कैशेज मेमोरी भी इसका इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, उसके साथ रजिस्टर्स भी। अभी इसके बाद यही पढ़ाने वाला हूं अगली स्लाइड पे, पहले इसको नोट डाउन कर लीजिए। ये एक सिंगल स्लाइड से आपको दो क्वेश्चन भी पूछे जा सकते। They can ask you two question from this particular slide. कुछ बच्चे बोले हैं कि सर हमें आपका लेसन इतना पसंद आता है, हम दो दो बार लाइक करते हैं। भाई दो बार नहीं करना, एक ही बार कर दीजिए, वो काफी है। क्लियर है जी? So this is the whole scenario, this is, आप इसको बोल सकते हो basic functioning of computer, basic functioning, basic functioning of computer, basic functioning of computer. अब इसके बाद ये तो हमने लिख लिया, ठीक है, इसको साथ साथ लिखते रहना। फिर आ जाती है स्टोरेज डिवाइसेस।
जिसमें आप डाटा स्टोर करके रखते हो, 80 जीबी डाटा है ना, स्टडी मटेरियल के नाम पे स्टोर किया जाता है। स्टोरेज डिवाइसेस कौन सी होती हैं आपकी? एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइसेस आ जाती हैं। External storage devices, external storage devices कौन सी होती हैं? Who can tell me? जो सेकेंडरी हो जाती हैं। इसमें क्या क्या आ जाएगा? जैसे मैग्नेटिक डिस्क आ जाता है, मैग्नेटिक डिस्क आ जाता है, उसके साथ ऑप्टिकल डिस्क आ जाता है, ऑप्टिकल डिस्क आ जाता है। और ये जो ऑप्टिकल डिस्क है ये आप लोगों की दो दोनों आ जाती है, दो नहीं में तो तीन, हाँ, सीडी, डीवीडी और ब्लूरे, ठीक है, सीडी, डीवीडी और ब्लूरे आपकी ऑप्टिकल डिस्क में आ जाती हैं। उसके साथ साथ आप बोल सकते हो फ्लैश मेमोरी, जो आजकल लेटेस्ट कैमरा वगैरह में यूज होती है, फ्लैश मेमोरी, फ्लैश मेमोरी होती है। और उसके साथ आता है मैग्नेटिक टेप। एक मैग्नेटिक डिस्क होता है, एक मैग्नेटिक टेप होता है और एक होता है फ्लॉपी डिस्क, फ्लॉपी डिस्क। ये क्या है बच्चे? ये आप लोगों की कुछ एक्सटर्नल डिवाइसेस होती हैं जिसमें आप डाटे को स्टोर करते हो। क्लियर है जी? यहां तक बताइए। ये बेसिक चीजें हैं, ये आप लोगों को पता होनी चाहिए, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है जी। चलिए उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट हार्डवेयर की अगर हम बात करें, अगर हम हार्डवेयर की बात करें, देखो Unacademy वाले भी इसी वजह से मैसेज कर रहे हैं कि अभी भी 100 लोग ऐसे हैं जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया। ये मैसेज Unacademy से तब तक आते रहेंगे जब तक सारे बच्चे क्लास को लाइक नहीं कर देते। भुगतो अब, इसी वजह से बोलता हूं आते ही लाइक कर दिया करो। चलिए तो देखिए हार्डवेयर में जो सबसे पहले हमने डिस्कस करना है वो है आपका सीपीयू, जिसको सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के नाम से जाना जाता है। मतलब अगर कंप्यूटर से आप इसको निकाल दोगे तो कंप्यूटर जिंगा लाला हो जाएगा, आप ऐसा समझ लीजिए। कंप्यूटर में कुछ भी नहीं रहेगा, डिब्बा भी नहीं रहेगा वो। Central processing unit, central processing unit, brain of computer. अब ये जो सीपीयू है ना, इसकी इसकी इसका डायग्राम देखो क्या क्या किस तरीके से होता है। जैसे मैं बोलूं सीपीयू है, ठीक है, ये सीपीयू है आपका, ठीक है। हम इसको थोड़ा सा क्लासिफाई करते हैं, डायग्राम बनाता हूं। यहां पे आएगी आपके पास मेमोरी यूनिट, यहां पे क्या आएगी आपके पास मेमोरी यूनिट, फिर आएगी आपके पास कंट्रोल यूनिट, और लास्ट में आती है आपके पास ALU, that is arithmetic, matic and logic unit. तो ये एक बेसिक फंक्शनिंग है आपके सीपीयू की। मतलब जो कंप्यूटर को जो भी आप कमांड दे रहे हो वो किसके पास जाएगा, वो सीपीयू में जाएगा, सीपीयू उसको मेन मेमोरी में देगा, उसके अकॉर्डिंगली उसकी वो डिस्ट्रीब्यूशन कर देगी। और ये तो आपका मेन फंक्शनिंग होती है। इस साइड से क्या जा रहा है कंप्यूटर के अंदर, इनपुट, वही यहां से कंप्यूटर को क्या मिल रही है, इनपुट, यहां पे आउटपुट। मतलब यहां से आप क्या करते हो, आलू डालते हो और यहां से सोना निकलता है, कुछ ऐसा समझ लीजिए। This is the complete functioning of CPU, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चन यहां से आप लोगों को देखने को मिलते हैं। यहां से इनपुट और उसके बाद सीपीयू में मेमोरी यूनिट है जो डाटा को स्टोर करती है, कंट्रोल यूनिट है जो ये सारा काम देखती है कि क्या भाई सब सही तरीके से चल रहा है या नहीं चल रहा। उसके साथ अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट होती है जो आपका क्लासिफिकेशन वगैरह का काम करती है। अच्छा, चिप्स आना चाहिए। अब देखो तुम तो चिप्स की ही बात करोगे, हम तो चिप्स नहीं बोलेंगे। चलिए यहां तक समझ आ गया। अब उसके बाद देखते हैं, देखो सबसे पहले आता है एएलयू, मतलब एक तो अरिथमेटिक हो जाएगा और एक हो जाएगा लॉजिक। मतलब ये जो आपके कंप्यूटर का ये वाला पार्ट होता है, वैसे ये अपने आप सब पार्ट होता है, दो पार्ट्स में होता है, दो पार्ट्स में ये डिवाइडेड होता है। जो अरिथमेटिक है ये आपका मैथमेटिक्स, मैथमेटिकल ऑपरेशन करेगा। ये क्या करेगा? ये मैथमेटिक ऑपरेशन करेगा, ये लॉजिकल फंक्शनिंग करता है। लॉजिकल में क्या आता है? जैसे more than, not equal to, less than, जैसे कंपेयर किया ना, कंपेयर करना, वो यहां पे आता है। ठीक है जी, तो ये फंक्शनिंग अपने आप में दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। कंपेयर किया जाता है, जो लॉजिकल फंक्शनिंग आ जाते हैं, और ये वही आपका जोड़ दो, घटा दो, गुणा कर दो, भाग कर दो, जो करना कर दो। तो ये काम कौन करेगा? अरिथमेटिक यूनिट करेगी। और लॉजिकल यूनिट कौन सी है? जो आप लोगों का ये लॉजिक से रिलेटेड काम करेगी। क्लियर है जी? तो ये आपका पहला एलिमेंट हुआ जो आप लोगों ने अपने दिमाग में बिठाना है। उसके बाद आते हैं आपके पास रजिस्टर्स। अब रजिस्टर्स क्या होते हैं कौन बताएगा? कमेंट्स में बताइए, let me know कितने बच्चों को पता है कि रजिस्टर्स क्या होते हैं। यस, ये smallest high speed storage area होता है, smallest high speed storage area होता है। मतलब यहां पर सीपीयू के बिल्कुल पास में होता है, फास्टेस्ट मेमोरी होती है, इस वजह से यहां पर वो अपनी कमांड्स को क्या करता है, स्टोर करते हैं। मतलब ये बिल्कुल बगल में बैठा रहता है सीपीयू, सीपीयू कुछ भी करता है ना, ये उसे समझाता है। जैसे आप जाते हो ना किसी रिश्तेदार के घर में, आपकी मम्मी आपके बगल में ही रहती है, आप कोई भी शरारत करने बैठो ना तो पहले ही मम्मी समझा देती है प्रेम प्यार से। मतलब प्रेम से देखने में प्रेम प्यार होता है, बट एक्चुअली में बाद में पता चलता है। यस, और ये जो रजिस्टर्स होते हैं ना, अगर आप इनको मेमोरी के साथ कंपेयर करोगे तो ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं।
ये क्या होते हैं? ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, इनकी स्पीड है वो बहुत ज्यादा होती है। और फिर आता है हमारे पास CU, CU, CU never. अब ये वो वाला सीयू नहीं है, this is your control unit, control the functioning in CPU. देखो कंट्रोल यूनिट नहीं होगी तो कोई भी किसी के घर में भी चला जाएगा, बहुत सिंपल सी बात है। अगर आप पे कंट्रोल नहीं होता तो सब तक शायद अब तक आज गुंडे मवाली बने हुए होते। घर वालों ने आपको कंट्रोल करके रखा हुआ है तभी थोड़े बहुत पढ़ गए, बी कॉम एम कॉम कर लिया, पढ़ाई कर रहे हो, अदरवाइज पता नहीं क्या कर रहे होते। वही काम सीयू का होता है, कंट्रोल करना, मतलब जो सीपीयू है उसके अंदर जो भी काम हो रहा है ये डिसाइड करते हैं कि क्या वो सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा। इस वजह से कंट्रोल यूनिट की जरूरत पड़ती है हमें। क्यों? क्योंकि जो फंक्शनिंग हो रही है अगर वो सही तरीके से हो रही है तभी उसका कोई फायदा है, अदरवाइज तो उसका कोई फायदा है नहीं। तो यह सुपरवाइज करने का काम करता है। ठीक है जी, चलिए अब उसके बाद थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट इसमें आती हैं जो मेमोरी की बात करते हैं। मतलब आज आपको मैं बहुत सारा पढ़ा दूँगा, ये छोटी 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 नॉलेज पेपर में बड़ा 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 रिजल्ट लेके आएगी। तो सारी चीजों को नोट डाउन करते रहिए, क्योंकि हर चीज की अपनी इंपॉर्टेंस है, हर चीज की अपनी इंपॉर्टेंस है जो कि आपके पेपर में पूछा जाता है। क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ICT से ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, ICT से छोटे छोटे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आती है आपके पास RAM. RAM that is random access memory, जिसको आप मेन मेमोरी भी बोल देते हो। क्या होती है? Random access memory. यह है आपका सीपीयू की इंटरनल मेमोरी।
और अगर आप नेचर वाइज देखो तो ये वॉलेटाइल होती है। वॉलेटाइल का मतलब क्या हुआ मैं बताता हूं। वॉलेटाइल का मतलब होता है टेम्पोरेरी, इन द सेंस कि जब तक आपका है ना, जब तक तेरे पैर चलेंगे तब तक इसकी सांस चलेगी, गब्बर, वही चीज है। जब तक आपका सीपीयू चलेगा तब तक आपका रैम है वो काम करेगा। जैसे ही सिस्टम बंद, रैम का सारा डाटा वैनिश हो जाता है, क्योंकि टेम्परेरी स्टोरेज होती है। जब तक स्विच चल रहा है तब तक चलेगा, जब स्विच बंद कर दिया तो खेल खत्म, तब तक टाटा बाय बाय हो जाएगा। अब रैम के लिए कंप्यूटर में एक और पुर्जा इस्तेमाल किया जाता है, उस पुर्जे का नाम होता है यूपीएस। आप लोगों ने यूपीएस तो पढ़ा होगा कि सर यूपीएस है, यूपीएस। अच्छा, यूपीएस की फुल फॉर्म तो बताना, कौन बताएगा? लेट्स सी, यूपीएस की जरूरत क्यों पड़ती है? ताकि रैम को सपोर्ट मिल सके, कंप्यूटर एकदम से बंद ना हो, आप लोगों को टाइम मिले कि आप कंप्यूटर में अपने डाटे को सेव कर पाओ। अल्ट्रा प्रोसेसिंग यूनिट, ये कौन सी आ गई बेटा? नहीं, देखो अपनी मत बनाया करो, अगर नहीं आती है तो भरोसा कर लिया करो कि कोई आ जाएगा आंसर दे देगा। अल्ट्रा प्रोसेसिंग यूनिट, कोई बोल देगा उल्टी प्रोसेसिंग यूनिट। अबे अल्ट्रा कौन सी होती है? मतलब अजीब से नाम रख रहे हो यार अपने हिसाब से ही। Uninterrupted power system, uninterrupted power system इसकी फुल फॉर्म होती है अनइंटरप्टेड, अनइंटरप्टेबल बोल सकते हैं ना, इंटरप्टिबल अल्ट्रा प्रोसेसिंग यूनिट। कौन सा तुम्हारा पूरा घर चल रहा है सीपीयू पे, तो पावर सप्लाई का काम कर रहा है। पावर सिस्टम या पावर सप्लाई बोल सकते हो। अरे सिस्टम भी बोलते हैं, ब्रैकेट में लिख लो सप्लाई। खुश, रोना मत शुरू कर दिया करो, ठीक है, रोया मत करो, कुछ नया बताता हूं तो उसको लिख लिया करो।
वाह, मतलब कितने तेजस्वी लोग हैं। यूपीएस की फुल फॉर्म पता है क्या सोची? मैं बता रहा हूं, रुको रुको रुको। एक किसी ने बोला कि सर मैंने यूनियन पब्लिक सर्विस सोचा था, मैंने सोचा कि सर ये होती है यूनियन पब्लिक सर्विस। वाह वाह, अगर आज चार्ल्स बैबेज जिंदा होता ना तो इस क्लास को देखते ही फांसी लगा लेता अपने आप को कि मैं क्या क्या बता के गया था और लोगों ने क्या से क्या कर दिया। सीरियसली बोल रहा हूं, अगर आज चार्ल्स बैबेज जिंदा होता ना तो इसकी फुल फॉर्म देख के तो बेचारा दोबारा भगवान को प्यारा हो जाता, बोला मुझे रहना ही नहीं इस दुनिया में। आलिया भट्ट की तरह बोलेगा मुझे घर जाना है, भगवान के घर जाना है। चलिए तो ये हो जाएगी। देखिए रैम भी आप लोगों को आगे तीन तरीके से देखने को मिल जाएगी। अब रैम, रैम की अगर मैं टाइप्स की बात करूं, सबसे पहले आ जाएगी आपके पास डी रैम। डी रैम, डी का मतलब क्या हुआ यहां पर? डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये जो डी है इसका मतलब क्या है? Dynamic, dynamic random access memory. इसका मतलब क्या है कि इसको कॉन्टिन्यूसली रिफ्रेश करने की जरूरत होती है, हम इसको कॉन्टिन्यूसली रिफ्रेश करते रहते हैं और ये इकोनॉमिकल इन नेचर होती है। It is economical in nature, ठीक है, थोड़ी सस्ती होती है अगर आप दूसरे के साथ इसको कंपेयर करते हो। उसके बाद फिर आती है एक बेस रैम, शर्म ना शर्म ना हया है ना, S RAM, that is static. तुमसे ज्यादा तुम्हारे दिल के जज्बात तो अरिजीत सिंह को पता है ना, इसी वजह से तुम पे ही गाने बनाया उसने। स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, अब ये क्या होती है, ये फास्टर होती है, पहली बात तो फास्टर होगी, और इसका एक और इंपॉर्टेंट फीचर है, मोर एक्सपेंसिव होती है, क्योंकि एक बार है मोर एक्सपेंसिव होती है। और सबसे important feature, need not to refresh, need not to refresh, इसको बार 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 रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ती, इसको बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ती। क्लियर है जी? तीसरी टाइप एक और आती है इसमें, उसको बोलते हैं S D RAM. S D RAM की full form synchronous dynamic random access memory, synchronous random access memory. ये कहां पे यूज होती है, कौन बताएगा? Who will tell me? जल्दी बताओ, जल्दी बताइए, ये कहां पे यूज होती है बच्चे? इसकी जो क्लॉक स्पीड होती है, मतलब हाई क्लॉक स्पीड पे यह काम करती है, हाई क्लॉक स्पीड होती है और ज्यादातर वीडियो गेम्स में यूज होती है। कहां पर? वीडियो गेम्स, जो गेमर होते हैं ना, वीडियो गेम, क्लॉक स्पीड बहुत ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि आप लोगों को इसमें स्पीड की जरूरत होती है। हाँ, जो वीडियो गेम्स वगैरह में यूज होती है। आप तो गेम्स नहीं खोलते होंगे ना, आप तो बड़े हो गए हो, आप तो दिलों के साथ खेलते होंगे। इसको रैम्बस भी बोला जाता है, नोट डाउन कर लीजिए, रैम्बस। क्लियर है? ओके, तो ये होगी आप लोगों की रैंडम एक्सेस मेमोरी की टाइप्स होगी। उसके बाद आता है रोम, जो कि होती है रीड ओनली मेमोरी। अच्छा, रीड ओनली मेमोरी का मतलब क्या होता है? रोम जिसको रीड तो किया जा सकता है but write no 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 नहीं किया जा सकता। You can read it but you can't write it, you can't change it. There are some exceptions, there are some times where you can change it, but if you take the basic functioning तो आप नहीं बोल सकते, इसको राइट नहीं कर सकते। और ये बूटिंग में काम आती है, जिसको बूटस्ट्रैप भी बोल दिया जाता है। कंप्यूटर के स्टार्टिंग में बूटिंग के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है, बूटिंग प्रोसेस के लिए इसको यूज किया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट, ये नो, आ, आ, क्या होती है, ये नॉन वॉलेटाइल होती है। This is non volatile in nature. Non volatile का मतलब क्या हुआ बच्चे, कि हम ये परमानेंट मेमोरी है, मतलब अगर इसमें कुछ, मतलब अगर बसंती नहीं भी नाचेगी, धर्मेंद्र की सांसें चलती रहेंगी, मतलब कंप्यूटर बंद कर भी दिया ना तो भी डाटा आपका उड़ेगा नहीं। हाँ, मतलब ये समझ लीजिए ये वाइफ की तरह है कि सात जन्म तक यही मिलने वाली है, है ना। वो एक पत्नी बोली थी ना अपने पति से, आज सुनते हो वो शर्मा जी का बेटा है ना, उसको समझाओ, वो जिस लड़की से शादी करने वाला है ना वो अच्छी लड़की नहीं है। तो पति बोला क्यों, मुझे किसी ने समझाया था। So this is permanent memory, this is permanent memory जो कि यहां पर इस्तेमाल होती है। So ROM read only memory, booting process में, बूटस्ट्रैप में इसको यूज किया जाता है। नॉन वॉलेटाइल होती है, मतलब परमानेंट होती है, वाइफ की तरह, आप ऐसा समझ लीजिए। क्लियर है जी? अब इसकी भी कुछ टाइप्स होती हैं।
जैसे एक होती है प्रोम, प्रोम, प्रोम। प्रोम का मतलब होता है programmable read only memory, programmable read only memory. जो programmed programmable read only memory होती है, इसका बेसिक फंक्शनिंग क्या है? जिसको सिर्फ एक बार राइट किया जा सकता है, ओनली वंस। मतलब आपने खाली सीडी खरीद ली, उस पे आपने अपना फंक्शन है वो रख दिया, मतलब उसको लिख दिया, मतलब एक बार ही इस्तेमाल की जा सकती है। अच्छा, एक और चीज यहां पे मुझे याद आ गई, आप लोगों को मैं बता देता हूं। जैसे ये आपका कंप्यूटर है ना, यहां पे आपकी सीडी ड्राइव होती है, इसमें आप लोगों ने ये सीडी डाल दी, खाली सीडी है, ठीक है, ये जो सीडी है आप लोगों ने इसमें डाल दी। जब आप कोई चीज सीडी पे कॉपी करते हो, मतलब उसको राइट, राइट करना बोला जाता है, तो उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? That process is known as burning. लिख लीजिए, कई बार पेपर में पूछा जाता है। एक मैं क्लास लूंगा सिर्फ ICT की कुछ लेटेस्ट टर्म से, आप जै-, जैसे फिशिंग क्या होता है, स्पूफिंग क्या होता है, वोम क्या होता है, बर्निंग क्या होता है, जिपिंग क्या होता है, इस पे भी हम एक क्लास लेने वाले हैं। इसको कॉपी करना नहीं बोलते, नॉर्मल आप एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में पेन ड्राइव वगैरह में कॉपी करते हो, बट जब राइट किया जाता है ना, क्योंकि परमानेंट राइट हो जाती है, ठीक है, उसको फिर चेंज नहीं कर सकते, उसको बर्निंग बोल दिया जाता है, ठीक है। बर्निंग होता है, रिपिंग होता है, जिपिंग होता है, काफी सारी टर्म्स है, वो एक बार मैं आपको, अ, लेके आऊंगा, बताऊंगा, ठीक है। तो ये मुझे साथ में याद आ गया तो मुझे लगा आप लोगों को ये बता देना चाहिए। तो पहला होएगा प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, उसके बाद आता है ई प्रोम। ई प्रोम, ई प्रोम का मतलब क्या होता है? Erasable and programmable read only memory, erasable and programmable read only memory. अब इसका मतलब क्या होता है? नाम से ही पता चलता है, नाम से ही आप लोगों को पता चल रहा है। इसको इरेज किया जा सकता है with UV lights, ultraviolet lights के साथ इसको इरेज किया जा सकता है। We can erase the data written on it by the help of, uh, like you can say कि हाँ भाई प्रोग्रामेबल, हाँ जो रेज यूज होती है अल्ट्रावायलेट रेज उसके साथ।
और इसके लिए जो मिनिमम टाइम यूज होता है वो कितना होता है? 40 मिनट्स। कम से कम 40 मिनट का टाइम है वो लग जाता है एक को खत्म करने के लिए। क्लियर? चलिए उसके बाद जो थर्ड टाइप है वो एक लेटेस्ट टाइप है, double E PROM, E E PROM मतलब electronically erasable, electronically, electronically and, uh, electronically erasable and programmable read only memory. और ये जो मेमोरी होती है वो कैसे खत्म की जा सकती है? इलेक्ट्रॉनिकली। इलेक्ट्रॉनिकली इसको खत्म किया जा सकता है और you can erase it 10,000 times. मतलब लिख दिया मिटा दिया, लिख दिया मिटा दिया, मतलब और कोई काम नहीं क्या हमें, बेले बैठे हुए हैं हम, 10,000 बार लिखेंगे मिटाएंगे। और ये आज के टाइम पे बहुत ज्यादा इस्तेमाल की, की जाने वाली मेमोरी है और इस वजह से इरेज और प्रोग्रामिंग, चाहे इरेज करना हो या प्रोग्राम करना हो, जो टाइमिंग है वो है 4 to 10 MS, that is millisecond. सिर्फ इतना ही टाइम लगता है इसको, मिली सेकेंड का टाइम लगता है क्या करने के लिए, या तो इरेज करो या फिर प्रोग्राम करो, सिर्फ 4 से 10 मिली सेकेंड लगेंगे। क्यों? This is flash memory, क्योंकि ये क्या है आपकी फ्लैश मेमोरी होती है।
यस, पलक झपकते ही, आप ऐसा बोल सकते हो कि ऐसे पलक झपकी आपने और काम खत्म हो गया। ठीक है जी, अगर यहां तक समझ आया तो एक बार थम्स अप दीजिए सब बच्चे, जितने बच्चे हैं सभी के कमेंट्स चाहिए मुझे। देखो एक हजार चौवन बच्चे हैं क्लास में, अगर कमेंट नहीं करोगे तो मैंने क्लास यहीं पे बंद कर देनी है, जल्दी करो। चले आगे बढ़े। ओके, सो मेमोरी से ही दो और तरीके की मेमोरी होती है, एक होती है कैशेस मेमोरी और एक होती है वर्चुअल मेमोरी। एक होती है आपकी कैशेस मेमोरी और एक होती है वर्चुअल मेमोरी। देखिए ये हाई स्पीड सेमीकंडक्टर मेमोरी होती है, हाई स्पीड होती है, सेमीकंडक्टर मेमोरी होती है, जो कि सीपीयू की को स्पीड अप करती है। एक टाइम पे एक ही कमांड, एक ही you know एक जैसे कोई भी छोटी मेमोरी का जो काम है वो इसमें यूज किया जाता है। काफी एक्सपेंसिव होती है। और इसमें जो ये जो कैशेस मेमोरी होती है ना, ये जो मेन मेमोरी होती है वो मेन मेमोरी और सीपीयू इसके इन बिटवीन काम करती है एज अ बफर। कैसे काम करती है? एज अ बफर काम करती है, बफर की तरह यह काम करती है। जैसे बफर स्टॉक बोलते हैं ना अपन, बफर की तरह यह काम करती है, it act as a buffer. हाँ, जैसे कुकीज वगैरह को एक्सेप्ट करना, वो सारी चीजें बाउंडेड साइज होती है। और उसके बाद आती है आपकी virtual memory. This is not actually memory, ये एक मेमोरी नहीं है, it is just a technique.
Technique to expand the memory, expand the memory. ये जस्ट एक इल्यूजन है और इसकी बेस्ट एग्जांपल क्या है आपका, जैसे Google Drive, Google Drive, iCloud, ये एप्पल वालों को पता होगा, एंड्रॉयड वाले ना जाने तो अच्छा है। आई क्लाउड, गूगल ड्राइव, जिससे आपको एक्स्ट्रा मेमोरी प्रोवाइड की जाती है किसी कमांड को रन करने के लिए, किसी फंक्शन को रन करने के लिए एक्स्ट्रा मेमोरी प्रोवाइड करवा दी जाती है। जैसे चार जीबी का फंक्शन है बट आपको आठ जीबी की जरूरत पड़ रही है, तो ये जो बाकी का चार जीबी है ये आपको वर्चुअल मेमोरी से प्रोवाइड कर दिया जाएगा, एक्स्ट्रा मेमोरी प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब देखो सब आप अपना बोल रहे हैं, कुछ बोले सर? अबे ओ गरीबो, Realme cloud, oh my god sir, M I cloud, oh my god, है ना। <laughs> चलो कोई बात नहीं, कुछ तो है हमारे पास भी। अगर हमारे पास एप्पल का फोन नहीं है, मेमोरी तो है हमारे पास, चाहे गूगल ड्राइव यूज कर रहे हैं, चाहे एम आई क्लाउड यूज कर रहे हैं, चाहे रियलमी क्लाउड यूज कर रहे हैं, कुछ तो कर रहे हैं ना, ऐसे थोड़ी ना बिल्ले थोड़ी बैठे हुए हैं। अच्छा, एक और चीज यहां पे नोट कर लीजिए, जो, जो गूगल ड्राइव है वो आपको, जो गूगल ड्राइव है वो आप लोगों को पंद्रह जीबी तक क्लाउड स्टोरेज प्रोवाइड करता है। पंद्रह जीबी से ज्यादा अगर आपको क्लाउड स्टोरेज की जरूरत पड़ती है तो उसके लिए फिर आप लोगों को क्या करना पड़ता है, then you have to pay. फिर आपको मंथली उसके लिए क्या करना पड़ता है, पे करना पड़ता है। और हम इतने इंटेलिजेंट हैं, पंद्रह जीबी फुल हो जाए पे नहीं करेंगे, दूसरी आईडी ही बना लेंगे। गूगल को बेवकूफ बनाने की निंजा टेक्निक है ना। हम ये थोड़ी बोलेंगे कि यार ठीक है एक महीने का एक सौ बीस रुपए देना पड़ेगा ना, कौन देगा इतने पैसे, आईडी एक नहीं बना लेते। सिग्मा, सिग्मा रूल वन है ना। चलिए उसके बाद एक और जो टर्म यहां पर आप लोगों ने याद रखनी है, दैट इज पेरिफेरल्स। पेरिफेरल्स क्या होता है, कौन बताएगा, आंसर बताइए, पेरिफेरल्स क्या होता है?
यस, मतलब जो एक्सटर्नली कनेक्टेड डिवाइसेस होती है कंप्यूटर के साथ, एक्सटर्नली कनेक्टेड डिवाइसेस होती हैं जो बाहर से आप कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करते हो जितनी भी, ठीक है, आपका, आपका माउस है, कीबोर्ड है, वेबकैम है, कुछ भी जो एक्सटर्नली आप डिवाइसेस को ऐड करते हो वो आपकी कौन सी हो जाती हैं, those are known as peripheral, peripheral devices उसको बोला जाता है, we call it peripheral devices. हाँ, मतलब सीपीयू तो चलो नहीं होगा, सीपीयू के अलावा स्कैनर कुछ भी हो सकता है, ठीक है, वो सारी की सारी पेरिफेरल डिवाइसेस है। क्लियर है जी? निशा, काजल, सुधांशु, नवदीप, रिचा, इक्षिता, कृषांगी, सरिता, खुशबू, सोनम, रितिका, दीपिका, वैशाली, झरना, रिया, नुसरत, विशाल, सिमरन, रोशनी, ज्योति, माया, जागृति, अंशिका, डिम्पल। देखो देखो एक बार नाम क्या लेना शुरू करो, ये तो मतलब ऐसे कमेंट आने शुरू हो जाते हैं कि बस खत्म, बाय बाय टाटा, है ना। चलिए, तो ये होगी आपकी पेरिफेरल डिवाइसेस। उसके बाद ना मैं तीन चीजें आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं, that is language processor. Language processor कितने तरीके के होते हैं पहले तो बताओ, कौन बताएगा? हमारे पास कंप्यूटर में बेसिकली कितने तरीके के लैंग्वेज प्रोसेसर यूज किए जाते हैं? तीन तरीके के। एआईसी कितने तरीके के? तीन।
पहला होता है जिसको आप बोल देते हो असेंबलर, असेंबलर। दूसरा आ जाता है आपके पास इंटरप्रेटर, और तीसरा आ जाता है आपके पास कंपाइलर। ठीक है जी, तीन तरीके के हमारे पास लैंग्वेज प्रोसेसर होते हैं। We have three types of language processor. Clear है? अब जो असेंबलर है वो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा। असेंबलर है वो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज या मशीन कोड में कन्वर्ट करता है, जिसको आप बाइनरी भी बोल देते हो। मशीन कोड में आप दो एलिमेंट को यूज करते हो, जीरो और वन। जीरो का मतलब होता है ऑफ और वन का मतलब होता है ऑन। याद रखना आपने, असेंबलर का यह काम होता है। क्लियर है? उसके बाद आता है इंटरप्रेटर। अच्छा, एक और चीज इसके बारे में बता देता हूं, ये जो होता है वो मशीन डिपेंडेंट होता है। क्या होता है? मशीन डिपेंडेंट होता है, मतलब जैसी मशीन होगी वैसा ही ये होगा, मशीन पे डिपेंड करेगा। क्लियर है? उसके बाद आता है इंटरप्रेटर। ये क्या करेगा? हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में या लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा। और ये भी कंपाइलर भी सेम हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा। तो ये काम तो दोनों सेम ही करते हैं। अब इंटरप्रेटर को भी यूज करते हो, कभी-कभी कंपाइलर को भी यूज करते हो। फर्क क्या होता है कौन बताएगा? इन दोनों में फर्क क्या होता है ये बताइए।
यस, जो इंटरप्रेटर होता है ना वो लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करेगा और एरर्स को साथ ही साथ कवर करेगा। लाइन बाय लाइन, ठीक है, एक लाइन हुई उसमें जो एरर आए निकाल दिए, फिर दूसरी लाइन पे गए, फिर उसमें जो एरर आए, तो मतलब जब ये पूरा प्रोग्राम कंपाइल हो जाएगा वो एक फाइनल प्रोग्राम हो जाएगा जिसमें कोई गलती नहीं होगी, जिसमें किसी भी तरीके की कोई गलती नहीं होगी, पहली बात। और जो कंपाइलर है ये क्या करेगा, ये कंप्लीट प्रोग्राम को एक ही बार में कन्वर्ट कर देगा और एरर्स एट वन, फिर एक ही बार में उनके एरर्स को निकालेगा। मतलब पहले पूरा प्रोग्राम कन्वर्ट कर देगा, उसके बाद एंड में क्या करेगा, एरर चेक करेगा, वन टाइम कन्वर्ट कन्वर्जन करेगा और एंड, मतलब पूरा पैराग्राफ है उसको क्या कर देगा, पहले कन्वर्ट कर देगा, उसके बाद लास्ट में जाके देखेगा कि ठीक है भाई कुछ हुआ या नहीं हुआ। हाँ, एंड में चेक करेगा जाके कंपाइलर। Is it clear? किसी को इस बात में कोई दिक्कत? चलिए, सो आज हमने बहुत सारी चीजें पढ़ी हैं, let's revise all of them. चलिए, <clears throat> सबसे पहले हमने कंप्यूटर की बेसिक फंक्शनिंग को समझा। बेसिक फंक्शनिंग में कंप्यूटर को कुछ इनपुट दी जाती है, इनपुट के बाद कंप्यूटर प्रोसेस करता है, प्रोसेस के बाद हमें आउटपुट मिलती है। तो इनपुट देने के लिए हम अलग-अलग डिवाइसेस को यूज करते हैं, जिसमें ट्रैक बॉल आती है, माइक्रोफोन आता है, O M R, M I R C, O C R आ जाता है, जॉयस्टिक हो जाता है, स्कैनर है, कीबोर्ड है, माउस है, टच स्क्रीन है और लाइट पेन होता है। उसके बाद फिर जो हमें आउटपुट मिलता है वो प्रोसेसिंग के बाद मिलता है। और ये जो आउटपुट होता है उसमें बेसिकली हमारे पास टच स्क्रीन होती है, क्योंकि टच स्क्रीन आपकी दोनों में आ जाती है, इनपुट और आउटपुट में। मॉनिटर है, स्पीकर है और प्रिंटर है। प्रिंटर है वो आउटपुट होता है, जो स्कैनर होता है वो इनपुट होता है। और इसके बीच में जो राम कहानी चलती है वो आपकी आती है प्रोसेसिंग की। प्रोसेसर का मेन काम कौन करता है? सीपीयू करता है। सीपीयू में आपके पास कैशेज आते हैं, रजिस्टर्स आते हैं, रैम और रोम, मेमोरी की टाइप्स आती हैं। उसके बाद अगर आप स्टोरेज डिवाइसेस की बात करो तो अलग-अलग जो एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइसेस आती हैं उसमें हमारे पास कौन-कौन सी डिवाइसेस आती हैं, जिसमें आपके पास मैग्नेटिक डिस्क आता है, ऑप्टिकल डिस्क आता है, फ्लैश मेमोरी आता है, मैग्नेटिक टेप आता है और उसके साथ-साथ फ्लॉपी टेप भी आता है, फ्लॉपी डिस्क भी आता है। और जो ऑप्टिकल डिस्क होता है उसमें आपके पास सीडी भी होती है, डीवीडी भी होती है और ब्लू रे भी आप लोगों को देखने को मिलता है।
उसके बाद अगर हार्डवेयर में सबसे पहले पॉइंट की बात करें तो हमारे पास सीपीयू आता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आती है, एक में इनपुट होती है, इनपुट के बाद सीपीयू में क्या क्या आएगा, मेमोरी यूनिट होगा, कंट्रोल यूनिट होगा और अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट होगा। और उसके बाद हम आउटपुट में देखते हैं कि हमारे पास एंड रिजल्ट क्या आया। उसके बाद हमारे पास एएलयू होता है, उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है अरिथमेटिक जो मैथमेटिकल ऑपरेशंस करता है, उसके बाद एक लॉजिकल पार्ट होता है जो लॉजिकल फंक्शंस परफॉर्म करता है, ठीक है, कंपेयर वगैरह करता है। रजिस्टर्स होता है वो काफी एक्सपेंसिव होती है, smallest high speed storage area होता है। उसके बाद सीयू होता है जो कंट्रोल यूनिट होता है, जो पूरी फंक्शनिंग को कंट्रोल करता है। उसके बाद मेमोरी है आपके पास, सबसे पहले मेन मेमोरी आती है जो रैम होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जिसको आप इंटरनल मेमोरी भी बोलते हो। वॉलेटाइल होती है, टेम्परेरी होती है, क्योंकि जैसे ही कंप्यूटर बंद करोगे आपका पूरे का पूरा फंक्शनिंग है वो बंद हो जाएगी। इसको सपोर्ट करने के लिए हम यूपीएस को यूज करते हैं, अनइंटरप्टेबल पावर सिस्टम या सप्लाई जिसको बोल दिया जाता है। उसके बाद रैम की टाइप्स आती है, डी रैम आती है जो डायनामिक होती है, जिसको कंटिन्यूसली रिफ्रेश करने की जरूरत पड़ती है और काफी इकोनॉमिकल होती है। उसके बाद हमारे पास एस रैम आती है जो स्टैटिक होती है, वो काफी फास्टर होती है, बहुत एक्सपेंसिव होती है और इसको बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं होती। उसके बाद एस डी रैम आती है जो सिंक्रोनस या इसको रैमबस भी बोला जाता है, जिसकी क्लॉक स्पीड बहुत हाई होती है और इसको वीडियो गेम्स में यूज किया जाता है। उसके बाद हमारे पास रोम आती है, रीड ओनली मेमोरी होती है, जिसको रीड एक बार किया जा सकता, रीड तो किया जा सकता है बट राइट सिर्फ एक ही बार किया जा सकता है। कंप्यूटर के बूटिंग प्रोसेस, बूटस्ट्रैप जिसको बोला जाता है, कंप्यूटर को स्टार्ट करना, रीस्टार्ट करना, उसमें इसको यूज किया जाता है। ये नॉन वॉलेटाइल होती है, इसका मतलब परमानेंट मेमोरी होती है। प्रोम क्या होता है, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी होती है, जिसको सिर्फ एक बार लिखा जा सकता है। ई प्रोम होती है इरेजेबल एंड प्रोग्रामेबल, जिसको इरेज किया जा सकता है यूवी लाइट्स के द्वारा, जिसको इरेज करने के लिए लगभग 40 मिनट का टाइम है वो लगता है। उसके बाद ई ई प्रोम आती है, इलेक्ट्रॉनिकली इरेजेबल आती है, जिसको इलेक्ट्रॉनिकल तरीके से इरेज किया जा सकता है, दस बार हजार बार जिसको आप क्या कर सकते हो, इरेज कर सकते हो, मतलब और तो हमें कोई काम ही नहीं है। जैसे इसको इरेज और प्रोग्राम करने में बहुत कम टाइम लगता है, जिसमें चार से दस मिली सेकेंड्स यूज किया जाता है। ये आपकी फ्लैश मेमोरी होती है। उसके बाद हमारे पास मेन मेमोरी होती है जो कैशेस मेमोरी को बफर स्टॉक की तरह काम करती है सीपीयू के और मेन मेमोरी के बीच में। हाई स्पीड होती है, सेमीकंडक्टर मेमोरी होती है। सीपीयू को स्पीड अप करने के लिए इसको यूज किया जाता है। जैसे वर्चुअल मेमोरी है जो एक इल्यूजन है, जैसे गूगल ड्राइव है, आई क्लाउड है, ठीक है, एक टेक्निक है जिसको आप मेन मेमोरी को क्या कर सकते हो, एक्सपेंड कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास पेरिफेरल आती है, जितनी भी एक्सटर्नल कनेक्टेड डिवाइसेस होती हैं वो पेरिफेरल का पार्ट होती हैं। उसके बाद हमारे पास तीन तरीके के लैंग्वेज प्रोसेसर आते हैं, असेंबलर आता है, इंटरप्रेटर आता है, कंपाइलर आता है। असेंबलर होता है जो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। उसके बाद हमारे पास इंटरप्रेटर आता है जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज मतलब लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, बट लाइन बाय लाइन करता है और जैसे जैसे एरर आते हैं वैसे वैसे खत्म करता है। और उसके बाद कंपाइलर आता है जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, एक ही बार में कन्वर्ट कर देता है और जो एरर्स होते हैं उसे एंड में चेक करता है। So that's all for your ICT.
वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट करके जाइएगा, ठीक है जी। अच्छा लगता है अगर आप कमेंट करते हो, वैसे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, एटलीस्ट मुझे आप लोगों के नाम याद हो जाते हैं, ताकि अगली बार जब आप मुझे कभी मैसेज करो या मैं आपका कहीं पे नाम पढ़ूं तो मुझे पता हो कि हाँ भाई ये एक बच्चा है जो हर वीडियो पे कमेंट करता है, हमारे साथ जुड़ा हुआ है। चलिए ठीक है, thank you so much, God bless you all. सात बजे मिलते हैं, ठीक है, अभी सात बजे आ जाइएगा, सात बजे हमारी स्पेशल क्लास है डीआई की, मिलते हैं सात बजे की क्लास में। Thank you so much, God bless you all. इसी तरीके से पढ़ते रहिए, इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, जेआरएफ जरूर क्लियर होगा, बस कंसिस्टेंसी बनाए रखिए, कमेंट जरूर करके जाइए। Bye, take care.